Hello everyone, welcome back to my channel Math's skills with Naziya. हम लोगों ने एक वीडियो में multiply guna ke sawal तीन संख्या वाले किए थे, ठीक है, जो कि कुछ क्वेश्चन किए थे, उसके बाकी के क्वेश्चन हम लोग आज करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, ये हैं, यहाँ पर दिया है 2103, ठीक है, multiply किया है 241 में। 241 में multiply करने के लिए हम लोग सबसे पहले किसका multiply करेंगे, आप लोगों को मैंने बताया था, सबसे पहले हम लोग 1 का multiply करेंगे। तो 1 का टेबल पढ़ेंगे 3 टाइम्स। 1 का कोई टेबल नहीं होता है, 1 से लेकर 10 तक की गिनती होती है, ठीक है, जो कि 1 से लेकर 10 तक होती है। सभी को आया समझ में? तो 1 से लेकर 10 तक की गिनती में हम लोग 1 का टेबल 3 टाइम्स पढ़ेंगे तो 3 ही आएगा, ठीक है। अब 1 का टेबल पढ़ेंगे हम लोग 0 टाइम्स, तो यहाँ पर 1 का टेबल 0 टाइम्स पढ़ेंगे, यानी 0 में किसी भी चीज़ का multiply करते हैं गाइस तो हमें पता है 0 ही आता है। फिर 1 का टेबल 1 टाइम्स पढ़ेंगे तो 1 आएगा, 1 का टेबल 2 टाइम्स पढ़ेंगे तो 2 ही आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर 4 का टेबल पढ़ेंगे 3 टाइम्स, तो कैसे पढ़ते हैं सभी को पता है, जब हम लोग एक डिजिट को कंप्लीट कर चुके होते हैं तो 1 डिजिट के नीचे हम लोग प्लस लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर 4 का टेबल 3 टाइम्स पढ़ेंगे, 4 वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो 12 में से हम लोग यहाँ पर लिखते हैं 2, then 1 जाएगा 0 पर कैरी में। अब यहाँ पर 4 का टेबल 0 टाइम्स पढ़ेंगे तो आंसर क्या होगा, 0। अब 0 में ऊपर का 1 ऐड करेंगे तो 1 ही आंसर आएगा, ठीक है। 4 का टेबल 1 टाइम्स पढ़ेंगे तो 4 वन ज़ा फोर, फोर का टेबल 2 टाइम्स पढ़ेंगे, फोर टू ज़ा एट, ठीक है। अब हम लोग दो टेबल, दो डिजिट को कंप्लीट कर चुके हैं, यानी 1 को भी और 4 को भी, तो हम लोग यहाँ पर कितने प्लस लगाएंगे अब, 2, ठीक है। दो डिजिट कंप्लीट हो चुकी है तो 2 प्लस लगेंगे। सभी को पता है, मैंने पिछली वीडियोस में भी बताया हुआ है। अगर आप लोगों ने पिछली वीडियोस multiply के 3 नंबर वाली नहीं देखी है तो प्लीज़ जाकर एक बार चेक करिए, आप लोगों को multiply बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा 3 नंबर वाला। देखिए यहाँ पर अब हम लोग 2 का multiply करेंगे 3 में, तो 2 का multiply अब हम लोग 3 में कैसे करेंगे, 2 थ्री ज़ा सिक्स, तीन बार पढ़िए 6 आंसर आएगा, ठीक है। 2 का टेबल पढ़ेंगे 0 टाइम्स, क्या आंसर आएगा, 0। 2 का टेबल पढ़ेंगे 1 टाइम्स, 2 वन ज़ा टू, उसके बाद 2 का टेबल पढ़ेंगे 2 टाइम्स, 2 टू ज़ा फोर, ठीक है। अब इन सभी 3 लाइनों को हम लोग प्लस करते हैं, तो कैसे प्लस करेंगे, 3 और प्लस प्लस को प्लस करेंगे तो यहाँ पर 3 एज it is नीचे आ जाएगा। 0 और 2 को प्लस करेंगे तो क्या आंसर आएगा, 2। 1 और 1 को प्लस कीजिए 2, और 2 और 6 को प्लस कीजिए 8, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर 2 और 4 को प्लस कीजिए 6, 6 में 0 को प्लस कीजिए तो 6 आंसर आएगा।
एट और टू को प्लस कीजिए, क्या आंसर आएगा? टेन। तो टेन का हम लोग लिखेंगे यहाँ पर ज़ीरो और वन जो है वो फोर पर कैरी में जाएगा। तो फोर और वन को ऐड कीजिए, कितना आंसर होगा? फाइव। मैंने पिछली वीडियोस में भी आप लोगों को ये टिप्स और बताई है कि आप लोग जो नंबर लिखते हैं यहाँ पर, वो नंबर सभी एक के नीचे बिल्कुल एक आना चाहिए। अगर आपका नंबर जैसे थ्री के नीचे प्लस, ज़ीरो के नीचे टू, अगर ऐसे नहीं आए तो आपका जो एडिंग का आंसर है, प्लस करने पर जो आंसर है वो गलत आएगा, ठीक है, रॉन्ग आंसर आएगा। इसलिए सही आंसर लाने के लिए आप लोगों को नंबर को बिल्कुल एक के नीचे एक लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर। अब ज़ीरो का multiply हम लोग करेंगे यहाँ पर टू में, तो क्या आंसर होगा? ज़ीरो। अब ज़ीरो का multiply हम लोग किसी भी नंबर में करते हैं तो सभी को पता है ज़ीरो आता है। तो यहाँ पर जितने नंबर लिखे हैं उतने ज़ीरो लिख दीजिए। यहाँ पर फोर नंबर है, वन टू थ्री फोर, तो हम लोग यहाँ पर फोर ज़ीरो बनाएंगे, वन टू थ्री और ये फोर, ठीक है। अब वन डिजिट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, तो इसलिए वन डिजिट के नीचे क्या आ जाएगा? प्लस। अब थ्री का टेबल पढ़ेंगे हम लोग टू टाइम्स, तो थ्री का टेबल टू टाइम्स पढ़िए, थ्री वन ज़ा टू, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा? सिक्स। अब थ्री का टेबल पढ़ेंगे हम लोग सिक्स टाइम्स, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। तो यहाँ पर आएगा एटीन का एट, then one जाएगा यहाँ पर कैरी में एट थ्री। अब थ्री का टेबल एट टाइम्स पढ़िए, कितना आएगा? ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर में हम लोग ऊपर का प्लस वन को प्लस करेंगे, तो ट्वेंटी फोर में हम लोग वन को प्लस करेंगे, क्या आंसर आएगा? ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर लिखेंगे फाइव, then जो टू है ट्वेंटी फाइव का वो यहाँ पर जाएगा कैरी में। अब यहाँ पर थ्री का टेबल हम लोग पढ़ेंगे नाइन टाइम्स। अब नाइन का टेबल पढ़ लीजिए थ्री टाइम्स, या थ्री का टेबल पढ़ लीजिए नाइन टाइम्स, एक ही बात है गाइस। सबसे पहले अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं थ्री का टेबल नाइन टाइम्स कैसे पढ़ेंगे। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री का टेबल नाइन टाइम्स पढ़ा, क्या आंसर आया गाइस? ट्वेंटी सेवन। तो देखिए ट्वेंटी सेवन में हम लोग ऊपर का टू भी प्लस करेंगे, तो टू को प्लस किया, क्या आंसर आया? ट्वेंटी नाइन। तो ट्वेंटी नाइन हम लोग यहाँ पर लिखेंगे ऐसा, ठीक है। अब हम लोग टू डिजिट को कंप्लीट कर चुके हैं, दो संख्या को कंप्लीट कर चुके हैं, तो इसलिए यहाँ पर दो संख्या यानी दो डिजिट के नीचे प्लस आ जाएगा, ठीक है। अब वन का हम लोग multiply करेंगे इन सभी नंबर में। वन का multiply कीजिए, वन का सबसे पहले हम लोग टू में करते हैं, तो यहाँ पर आंसर आएगा टू। फिर वन का आंसर multiply सिक्स में करेंगे तो सिक्स, then one का एट में multiply करेंगे तो एट, वन का multiply नाइन में करेंगे तो यहाँ पर आएगा नाइन। पिछले क्वेश्चन के जैसे यहाँ पर भी अब हम लोग प्लस करेंगे, ज़ीरो को प्लस में ऐड किया तो ज़ीरो, सिक्स और ज़ीरो को ऐड किया तो सिक्स, एट और टू को ऐड कीजिए, कितना आंसर आएगा? टेन। तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं टेन का ज़ीरो, देन वन जाएगा यहाँ पर कैरी में। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि यहाँ जो कैरी लगते हैं वो सिर्फ यहीं लगाए जाते हैं, उनको ऊपर नहीं लिखा जाएगा, ठीक है, क्योंकि अभी हम लोग इसे सॉल्व कर रहे हैं ना कि इसे, ठीक है ना। तो सबसे पहले ये ज़ीरो में वन को ऐड कीजिए, वन होगा, वन को फाइव में ऐड कीजिए सिक्स, और सिक्स को सिक्स में ऐड कीजिए कितना होगा? ट्वेल्व। तो ट्वेल्व का हम लोग यहाँ पर लिखेंगे टू, देन वन जाएगा नाइन पर कैरी में, नाइन और वन को ऐड कीजिए टेन, और टेन में एट को ऐड कीजिए कितना आंसर होएगा, प्लस करेंगे तो एटीन, एटीन में से हम लोग लिखेंगे यहाँ पर एट, देन वन जाएगा टू पर कैरी में। अब हम लोग टू और वन को ऐड करेंगे कितना होगा? थ्री, थ्री और नाइन को ऐड कीजिए कितना आंसर आएगा? ट्वेल्व। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे ट्वेल्व। आई होप कि आप लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे और पसंद भी आए होंगे। अगर ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।